Hello everyone, मेरे नाम पूजा मालविया है और मैं आपका स्वागत online पढ़ाई पर करती हूँ आज का वीडियो हमारा seated exam को लेकर ही है और seated exam के लिए आज हम तयारी करने वाले हैं अपनी complete NCRT class 6 to class 8 chemistry तो आज के इस वीडियो में आपको ये chemistry पूरी one shot मिलने वाली है और इस एक वीडियो को अगर आपने देख लिया तो आपके chemistry के सारे questions ठीक हो जाएंगे तो इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, बहुत बड़ा वीडियो नहीं है आपको फिर भी अगर slow speed लगे तो आप 2X पर देखिएगा एक दो बार सुन लिजेगा, repeat करके देख लिजेगा, आपको चीज़े याद हो जाएंगी चलिए आएए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और वीडियो स्टार्ट करने से पहले, अगर इससे पहले कि आपने वीडियो नहीं देखे हैं तो उनको जरूर जाकर देख लिजेए, इस वीडियो के comment section में भी मैं पिन कर दूंगी वो important important वीडियो जो कि आपको देखना बहुत जरूरी है, आप अगर exam के लिए जा रहे हैं क्योंकि यहाँ पर हम तयारी करते हैं science की, और science की हमारी तयारी बहुत सटीक हो रही है, बहुत systematic हो रही है, perfect हो रही है तयारी तो आप उन वीडियो को जरूर देखिए, मैंने class 6, class 7, class 8 की NCRT की आपको समरी दी है, साथी साथ bio का complete, पूरा bio 6 to 8 का एक वीडियो दो घंटे में दिया है, जिसमें की complete bio है आपकी, इसी तरह से physics के तीन वीडियो है, 40-40 मिनिट के, उसमें भी पूरा आपके syllabus के हिसाब से जिस तरह से exam से पूछा जाता है, उस तरह से physics मैंने उसमें कराई है, सब-सब आज का वीडियो आपका chemistry का हो जाएगा, एक वीडियो आपका नहीं भी आप लाक नहीं करेंगे, सीटेट के exam को clear करने के लिए, पर आपको थोड़ी महनत अभी इस level पर करनी पड़ेगी सभी को, चलिए आए वीडियो को start करते हैं, और अगर आप CDP की भी तयारी करना चाहते हैं, तो आप CDP की तयारी पैड़ा love channel के माध्यम से कर सकते ह हैं, वहाँ पर अमन सर हैं, वो भी बहुत अच्छे से आपके concept को clear करेंगे, चलिए आए वीडियो को start करते हैं, और अगर आप channel पे नए हैं, तो subscribe कर दीजेगा, वीडियो को बे comment ज़रूर करा करें, comment से ये बता लगता है कि चीजे आपको समझ में आ रही हैं कि नहीं आ र topics हैं, जो जिससे आपको questions देखने को मिलता ही मिलता है, जैसे कि coal के chapter से, तो coal के chapter से क्या क्या चीजे पूछी जाती है, तो coal का formation कैसे होता है, क्या चीज, कौन सी conditions होती है, जिसमें की coal जो है वो बन रहा है, तो आप देखेंगे कोईला कैसे बन रहा है, कि अगर forest को, अगर क सर्मीन के दब गया, कुछ ऐसी आपदा आ गई, कुछ सुनामी आ गई, आपका earthquake आ गया, landslide हो गई, तो इस वज़े से क्या होगा, वहां का area जो है, पूरा submerged हो जाएगा, पूरा दब जाएगा, अंदर बरी हो जाएगा, तो उसकी वज़े से क्या होगा, उस बरे होने के मत आपको याद रखना पड़ेगा, कि उच्च दाब और उच्च तापमान, high temperature और high pressure ये दो ऐसी conditions होती है, और साथी साथ समय तो लगी रहे, बहुत टाइम लग रहे है, over the years लग रहे है, तो इन समय के साथ साथ, आपको क्या चीज याद रखनी है, high temperature और high pressure, आप यहां vegetation है, मतलब जो forest का area है, जब वो पूरा दब जाता है, जमीन के अंदर, तब उसके उपर क्या मिल लगता है, सबसे पहले तो समय लगता है, और समय के साथ साथ क्या लगा, आपका time तो लगा ही, बहुत सारा आपका time लगा, साथ साथ इसमें high temperature और high pressure लगा, उच्च दाप औ गया, आपका coal का formation हो गया, ठीक है, next बात कर लेते हैं, अब coal की बात कर रहे हैं, तो सबसे अच्छा coal, coal कौन सा माना जाता है, anthracite है, तो ये best coal माना जाता है, 86-97%, फिर आपका peat क्या है, इसमें, पीट जो है, lowest quality of coal माना गया है, ठीक है, इसके बात बात कर लेते हैं, coal का presence current या coal की जो processing होती है, तो इस coal की processing में, जो ये byproduct बन रहे हैं, ये आपसे exam में पूछा जाता है, इसको याद रखेंगे, बहुत अच्छे से याद रखेंगे, coal का क्या presence current है, तो coal की processing हो रही है, तो coal की processing के बाद coal तार बन रहा है, coal gas बन रहा है, और coke बन रहा है, तो coke जो हो तो coal तार से क्या है, नाप्थलीन बॉल्स, जो आपने देखे हैंगे घर में नाप्थलीन बॉल्स, तो वो कैसे बनते हैं, वो कोल तार की हैज से बनते हैं, तो तीसरा जो आपका byproduct हो गया, coal की processing में, वो आपका हो जाएगा coal gas, जितना मैंने लिखा है, उतना ही आपको या And, the petroleum of petroleum है जे बनता है, जब समुद्र में क्या है, हलचल हुई कुछ हुआ तो क्या है, कुछ remains है वो मर जाते है, कुछ जानवर है, जीव है, यह सब मर गए, तो उनकी मरने से क्या है, फिर ऊपर से उनके उपर छाटा होती जा रही है, तो भी साथा साथिस उतना है, प्लां तो मर रहे हैं और बहुत समय लग रहा है बहुत समय बहुत जादा समय लग रहा है मतलब over the years फिर से लग रहा है अब साथ ही साथ इसमें भी कुछ conditions होती है तो वो conditions और सबसे पहली condition आपको सेम वही याद रखनी है जो आपकी क्या हो जाएगी कोल वाली उच्च दाब और दूसरी उच्च तापमान आपको याद हो गया वेरी गुड आप बात करते हैं तीसरी condition तो तीसरी condition आपकी petroleum में लगती है यह है absence of air मतलब यहाँ पर क्या होता है oxygen की क्या है अनुपस्थिती में यह conditions जब लगती है तब क्या है आपका petroleum form होता है ठीक है तो यह याद रखेंगे कि जब समुद्र की बात आई समुद्र में उच्च दाब और उच्च दापमान साथी साथ oxygen क्या है रॉंग मतलब नहीं है अब petroleum बन गया और natural gas साथ में बन गया अब अभी आपने देखा था की coal की जो प्रेसर्स करण था उससे क्या क्या चीज़े मिली थी अब हम यहां देख लेते हैं कि जो petroleum है इसके mixture में क्या क्या चीज़े प्रेजेंट होती है very important note कर लिजिए important लगा लिजिए आज आता है exam में ठीक है तो क्या क्या बनेगा petroleum के mixture में क्या क्या चीज़े है petroleum gas है डीजल है petrol है lubricating oil है paraffin wax है तो यह आपको पाच चीज़े आपको देखने को मिलती है petroleum gas petroleum बनेगी इससे डीजल भी बन रहा है डीजल भी बन रहा है पेट्रोल भी बन रहा है lubricating oil भी बन रहा है और paraffin wax पूछा जाता है तो paraffin wax petroleum का by-product है अब बात कर लेते हैं black gold यह भी exam में पूछा गया question है कि black gold किसको बोलते हैं तो black gold आपका हम ठिक लगा के आ जाते है coal के उपर यह हम ठिक लगा के आ जाते है coke के उपर c o k e coke और c o a l coal तो coal बतलब koila और coke coke ठीक है तो इस पे अगर लगा के आ जाते हैं टेक पर हमारा answer क्या हो जाएगा कि black gold क्या है black gold है आपका petroleum ध्यान से note करेंगे अब बात कर लेते हैं natural gas तो natural gas जो आपने देखा होगा cylinders में आपकी lbg हो गई cng हो गई तो यह सब क्या है क्या से प्राकतिक gases है तो इन प्राकतिक gases को कौन से ऐसे conditions होती है जिसमें रखा जाता है तो इसमें आपका pressure क्या हो जाएगा high मतलब उच्य दाब और आपका temperature क्या हो जाएगा low इस बात को आप करेंगे अभी तक high temperature पढ़ते आ रहे थे पर जब natural gas की बात आएगी तो इसमें क्या हो जाएगा temperature जो है बहुत ही कम होता है low temperature होता है तो आपको natural gas का याज रखना है हाई pressure and low temperature ठीक चलिए अभी यह जो नीचे लिखा है यह हमारा इधर का टॉपिक जो रहे गया था उसको मैंने इधर नोट कर दिया है अभी हमको इधर देखना है अब बात कर लेते हैं combustion and flame के chapter से क्या क्या चीज़े हमारी आती है आपका कोई वह चाप्टर complete हो गया चलिए नेक्स chapter देख लेते हैं हमारा combustion and flame तो ज्वाला देहन और ज्वाला तो जहन और ज्वाला सबसे वाले ignition temperature क्या होता है तो ignition temperature वो न्यूनितम से न्यूनितम temperature होता है जिस पर कोई भी चीज चलती है जैसे कि आपने गैस के आगे माचेस जलाई तो माचेस जलाते ही गैस के आगे वो जल जाएगी तो मतलब वह क्या है इसका minimum temperature है जिस पर वो चीज जल रही है अब बात कर लेते माच से किसे बनी होती यह एक्जाम में पूछा जाता है तो ATS mnemonics है ATS PC और ATS से क्या हो जाएगा antimony trisulfide और WP से क्या हो जाएगा white phosphorus और आपको PC से क्या हो जाएगा potassium chloride यह आप याद रखेंगे कैसे भी करके याद रखेंगे एक दो बार देखेंगे याद हो जाएगा जब आपको option आएगा तो आप टिक कर पाएगे ठीक है जो math stick है math stick जो उसकी ति साइड में जैसा Rough surface होता है वो किस चीजका बना होता है तो वो आपका glass powder प्लस आपका red phosphorus का बना होता है ठीक है जो side का Rough surface जिससे आप इसा घिसते है तो वो किसका बना होगा वो आपका जो surface हैस्की यह service हैसकी यह Glass powder और red phosphorus की बनी होती है रोज मेरा marker leak होता है आप बात कर लेते हैं कि जो combustion में दो तरीके के combustion आपको पढ़ने हैं एक spontaneous और एक आपको rapid combustion तो spontaneous combustion ऐसा combustion है कि मतलब आप चाहते भी नहीं है तब भी वो चीज़ हो जा रही है अगर आपने sodium को air में लाया या potassium को air में लाया तो तुरंद उसमें आग लग जा रही है क्यों कि वो spontaneous combustion है इत्SU हो जा रही है आप चाहें नहीं चाहा रहें उसको कोई फरक नहीं पढ़ता उसको बस होने से मतलब है पर rapid combustion कैसे होता है ऐसे तरह की combustion जैसे कि आपने गास जलाई और गास अपनी इक्षा के अनुसार जलाई और इक्षाक के अनुसार जला के इसकी पास मातिश के पिलीं लेके गए तो वो जल गई तो यह एक्जामपल कितका पोटाशियम जो होता है, पोटाशियम हमारा हमेशा पानी में रखा जाता है, एर के कॉंटाक्ट में आकर ये क्या है, आग पकड़ लेता है, इसलिए हम उसको पानी में रखते हैं, साथी साथ ये highly reactive metals है, अभी हम जब metal, non metal का chapter पढ़ेंगे, तो हम उसमें और detail में देखेंग पर मैं यहाँ पर फिर से बता रही हूँ, क्योंकि chemistry का हमें कि ये one short video prepare कर रहे हैं, इसमें हम सारी चीज़ prepare करेंगे अपने exam point of view से, ठीक है, चलिए, तो सबसे पहले hydrogen की सबसे highest calorific value होती है, सबसे ज़्यादा calorific value कि इसकी hydrogen की, फिर आपकी क्या हो जाएगी, LPG की 55, फिर CNG methane की, फिर petroleum, kerosine and diesel, फिर coal की, फिर wood की, फिर cow dung की, आप से cow dung की पूछते हैं, तो lowest हो जाएगी cow dung की, hydrogen की highest हो जाएगी, LPG, methane और CNG ये सब आपकी लगबग बीच में आ जाएंगे, तो ये आप एक दो बार table देख लेंगे, तो आपको ये याद हो जाएगा, सबसे उच् हो जाएगी, वो cow dung, और coal की आपकी 25,000 K होती है, कुछ चीज़ें आप इसको ध्रिलेट करके याद कर सकते हैं, ठीक है, और मैंने आपको याद करें तरीका बताया था, कि LPG हमारी कहां होती है, kitchen में होती है, kitchen में हम कौन से साबुन की टिकी यूज़ करते हैं, बरतन होने क से कम हो जाती है, पांच कम 50, पेट्रोल और केरोसीन और डीजल उससे और 10 कम, बना पांच कम तो 22, ठीक, आपको एक तरह से, बस आई, वोवर्यू लेना है, कुछ ऐसा, कोई आपका वायवा तो होना नहीं है, आप जिब options देखेंगे, तो आप खुद आंसर तक बहुट ज जाते हैं, और ये statement form में question आता है, कि कौन सा luminous zone है, कौन सा non-luminous zone है, कौन सा zone hottest zone है, कौन सा इस zone है, जो use करता है आपका, जो सुनार है, किसी भी metal को गलाने में, तो वो कौन सा zone हो जाएगा, वो आपका सबसे बाहर वाला zone हो जाएगा, जो ये वाला non-luminous zone है, इसको आप, अगर exam में आ जाता है तो लगता है कि luminous zone करता होगा क्योंकि वो नाम से है कि luminous मतलब जल रही है कोई चीज पर आपका answer हो जाएगा कि जो sonar use करता है कौन सा zone होता है वो non-luminous zone होता है वो invisible zone होता है पर साथी साथ वो hottest zone होता है जो कि हमको दिखाई नहीं देता है यह सब points आपको बहुत अच्छे से याद रखने हैं यह जो बहारी zone है बहार का zone अगर आप candle को देखेंगे तो candle को अगर दूर से आप इसे touch करेंगे तो आपके हाथ में आप जल जाएंगे आपको कुछ दिख नहीं रहे है कोई layer दिख नहीं रहे है कोई आपको zone दिख नहीं रहे है पर फिर भी आपका हाथ जल जा रहा है वो क्यों कि वो आपका non-luminous zone है और वो hottest zone है और साथे साथ इस zone में क्या होता है complete combustion होता है यह सब points आपको बहुत important है याद रखने के लिए और आप telegram channel से जुड़ जाएए telegram channel पर मैं board की pdf as such board को screenshot कीचके आपको post कर देती हूँ तो उससे आप last ने बस आप ऐसे से scroll करेंगे आपका बहुत अच्छे से revision हो जाएगा तो यह क्या होगा non luminous zone invisible होती है hottest होती है और incomplete combustion देखने को मिलता है इसके बीच वाला zone जो होता है luminous zone होता है जो बहुत चंकीला होता है इसका मतलब वो brightest zone है पर इस brightest zone में क्या problem हो जाती है कि यह brightest zone आपको देखने में लग रहा luminous है इसका मतलब सब कुछ हो रहा होगा पर य यहां में पूछा जाता है which zone which is the zone that has no combustion whether no combustion takes place तो वो आपका answer हो जाएगा कि dark zone जो होता है इसमें no combustion मतलब no combustion वाली प्रक्रिया होती है आपका combustion का process नहीं होता है ठीक है अब यह क्या होता है यह जब नहीं हो रहा है तो इसका मतलब इलीस hot zone है और इसी zone में क्या होता है इस zone म तो इसका मतलब कि wax को पिघलने में और wax को जब wax melt होती है तो wax पहले melt होगी और melt होने के बाद क्या हो जैगी vapors में convert हो जाएगी और इस vapors में convert होने के बाद क्या है flame जो है release करेगी इसका मतलब इस point से हम यह समझ सकते है कि जतनी भी चीज जो जलने वाली है जो vapors प्रेद् को और रहाष्यायद को नहीं करता है ठीक है यह पॉइंट भी आप याद रखेंगे। आप बात रहते हैं फिजिकल और चेμिकल चेंज में तो फिजिकल अरे केुज में हैापने देखा होगा की अगर अगर पेपर को फाड़ इन प्रड़ और पहले को बाद दिया तो वह फि बिखोट चेंज हो जाता है पर अगर कोई नया सब्सेंज बन गया को यह ना प्रोड़क्ट बन गया तब उसके हो गए आपके chemical sorry chemical change साथ सा digestion of food आपने खाना खाया तो food digest हुआ तो वो कौन का change है वो भी आपका रसाइनिक change है और बात आती है कि जो physical change होते हैं तो वो क्या होते हैं वो reversible होते हैं आप उसको reverse कर सकते हैं पर एक statement आती है क्या सारे physical change reversible है तो आपका उत्तर हो जाएगा नहीं सारे physical change reversible नहीं होते हैं क्योंकि कुछ ऐसे चीज है जैसे कि आपने घास को काट कर घास थी साजी आपने घास को काट दिया अब क्या वो reversible है क्या आप उसको वैसा कर वैसे ही बो सकते हैं सेम उसी तरह से तो नहीं तो इसलिए कि all changes all physical changes are not reversible सारे physical change reversible नहीं होते हैं ऐसे ही chemical change में भी आपका हो जाता है तो एक अफवाद हमेशा ही रहता है तो इस statement को भी आप याद रखेंगे ठीक है चलिए अब बात कर लेते हैं आपकी book में दो test आपके exam में पूछ लिए जाते हैं जैसे कि पहला test hydrogen का test और hydrogen के test में क्या होता है pop sound release होती है वो अभी हम जो ऐसे indicators वाले chapter करेंगे मतलब acid and basis करेंगे जो उसमें हम देखेंगे अभी हम carbon dioxide test देख लेते हैं तो एक test tube है मान लिजे मान लिजे ये मेरे पास एक test tube है और इस test tube में क्या present है इस test tube में present है lime water और यहां से क्या क्या यहां से आपने फूका मतलब blow किया क्या आपकी air को blow करा air को ठीक है फूक को आपने फूका मतलब फूका तो इससे क्या होगा आपकी फूक में क्या present होगा carbon dioxide present होगा तो इस फूक के carbon dioxide present होने से यह carbon dioxide क्या है इसमें आ जाएगी अब इसमें आने के बाद तो यह lime water को क्या कर देगी यह lime water को milky dhu या color में convert कर देगी तो यह आपका Carvohydrate Test होता है जो आपकी बुक में दिया है इसके बाद बात कर लेते हैं Galvanization, Galvanicolor का Galvanicolor का एक तरह की प्रक्रिया होती है जिसमें कि आप कोई भी Metal के उपर एक Coating करते है और उस Coating से उस Metal को Corrosion से बचाया जाता है तो Galvanization एक Protective Covering होती है, Coating होती है किसके उपर Iron या Steel के उपर to Prevent Rusting या Corrosion उसमें Rust बनाने से या Corrosion से उसको Free करने के लिए इसके उपर एक Coating की जाती है अब Coating किसकी होती है, Chromium की Coating होती है और या Zinc की Coating होती है तो ये दो Words आप याद रखेंगे, Coating किसकी होई, Chromium की Coating या Zinc की Coating और किस पे होई, Iron के उपर होई या Steel के उपर होई Chromium की Coating, Zinc की Coating किसके उपर, Iron के उपर या Steel के उपर इसके साथ साथ Stainless, Stainless किससे बना होता है, Iron, Carbon, Nickel, Magnes और Chromium ये आपको याद करना पड़ेगा, Iron, Carbon, Nickel, Magnes और Chromium, किस क्या क्या है, ये Stainless Steel से बना हुआ है ठीक है, अब बात कर लेते, Acid and Basis के Chapter की, कि Acid and Basis क्या होता है, तो देखिए जो आपसे exam में पूछते हैं, मैं वही यहाँ पर करने वाली हूँ, आपसको ये जो, कि Acid क्या होते हैं, खटे होते हैं, कि क्या होते हैं, ये सब आपको पता है ठीक है, Simple पता देती हूँ, कि Acid जो होते हैं, ये Release H Plus Ions, इनके पास क्या होता है, ये H Plus Ions Release करते हैं, और जो Basis होते हैं, ये क्या Release करते हैं, ये आपके OH- Ions को Release करते हैं, ठीक है आप इसके बाद बात कर लेते हैं, कि Acids जो होते हैं, ये हमारे कैसे, Saw Taste में होते हैं, और Basis क्या होते हैं, आपके ये Bitter होते हैं, और Slippery होते हैं, Slippery to Touch होते हैं, बस इतना काफी है अब बात कर लेते हैं, Litmus Paper, तो आपको कुछ Indicators पढ़ने हैं, कुछ सूचक पढ़ने हैं, तो वो सूचक आपके हो जाएंगे एक तो आपके Natural Indicators, पिर एक आपके Olfactory Indicators, पिर एक आपके Synthetic Indicators तो ये 3 Indicators आपको पढ़ने हैं, N-O-S या S-O-N, Sun, तो S हो गया Synthetic Indicators, O हो गया Olfactory Indicators और आपका N हो गया Natural Indicators, तो Olfactory Indicators जितने भी होते हैं, जैसे प्याज हो गया, तो ये सब Long हो गई, तो ये क्या हो जाएंगे इनका क्या होगा, Smell में Change हो जाएगा, बदलाव आजाएगा, जब ये Acid में रहेंगे, तो ये सब चीजें बस Simple आप पता करिए, सिर्फ आप जान लिजे, Main आपको पढ़ने है, Synthetic Indicators और Natural Indicators में, ठीक है, चलिए, अभी देख लेते हैं, कि Litmus Indicators, तो Litmus Indicators, लिटमस का जो paper होता है, वो generally purple color का आता है, याद रखेंगे इस बात को, निटमस का paper, निटमस का जो paper होता है, वो different colors में आता है, तो generally वो purple color का पाया जाता है, तो purple color का जब paper होगा, अगर कोई भी Acid होगा, तो वो purple color किसमें convert हो जाएगा, ये बात याद रखेंगे, जब Acid होगा, तो तो वो purple color red में convert हो जाएगा, जब वो base होगा, कोई भी solution, तो वो purple color आपका blue में convert हो जाएगा, क्या मैंने बोला, जो litmus paper, अगर देखे, आपको litmus paper हमेशा colors के आप से समझना होगा, अगर color purple है, तो acid में क्या हो जाएगा, आपका red color हो जाएगा, और अगर base है, तो आपका blue color हो जाएगा, ये बात याद रखेंगे, पर अगर मेरे पास red litmus paper है, या मेरे पास blue litmus paper है, तब उस condition में क्या होगा, अभी color change हो गया litmus paper का, अभी तक मेरे पास क्या था, purple litmus paper था, आप क्या है, red litmus paper या blue litmus paper, तो आप एक बात याद रखेंगे, सबसे important बात कि, जो acid होता है, वो B, A, R, ये acid है, acid convert करेगा, blue litmus to red, तो मतलब A acid जो है, वो blue से red में convert हो जाएगा, तो इसका मतलब यहाँ पर देखिए, red litmus paper है, तो acid होगा, तो क्या हो जाएगा, ये red रहेगा, और red, ठीक है, और, अगर blue litmus paper है, तो इसमें क्या है, मतलब end result आपका, हमेशा acid में red आएगा, ये बात आप ध्यान रखेंगे, कि end result आपका red आएगा, क्योंकि acid हमेशा blue litmus to red convert करता है, अगर litmus paper ही red है, तो वो वैसा का वैसा ही रहेगा, तो acid का end result क्या होता है, blue litmus to red, तो अगर red litmus paper है, तो उसका कोई color change नहीं होगा, पर अगर blue litmus paper है, तो उसका color red में convert हो जाएगा, क्योंकि end result क्या होता है, हमेशा litmus paper का acid के case में blue होता है, blue litmus to red, sorry red होता है, ठीक है, अगर बात कर लेते हैं base की, तो base में क्या हो जाएगा, base रहेगा तो आपका, यह convert हो जाएगा, red litmus to blue, अब बाह लीजे, मेरे पास एक तो red litmus है, यह paper कैसा है, red litmus, और यह मेरे पास क्या है, blue litmus paper, ध्यान से समझेंगे, एक्जामिय क्वेशन आया है, बहुत confusing है, इसलिए मैं बारवर समझा रही हूँ, तो red litmus का paper है, और blue litmus का paper है, अब मैं बात कर रहे हूँ, अपने base की, तो base का end result क्या होता है हमेशा, blue, B से base और B से blue, तो हमें blue देखना है, तो red क्या convert हो जाएगा, red आपका blue में convert हो जाएगा, और जो blue litmus paper है, वो blue का blue ही रहेगा, same color रहेगा, I hope मैं अपने points को अब तक पहुचा पाई होँगी, और आपको समझ में आया होगा, ठीक है, चलिए अगली बात कर लेते हैं, अगली बात हमारी है, turmeric indicator, turmeric indicator आपने देखा हो, तो वो शार को डालने से आपका जो yellow color का जो spot है, वो red color में convert हो जाता है, तो ये आपका turmeric एक इंडिकेटर की तरह use होता है, तो अगर turmeric indicator है, सूचक है turmeric हल्दी, हल्दी सूचक की तरह है, तो अगर acid होगा, A होगा, तो yellow color में ही रहेगा, पर अगर base होगा, शार होगा, अमली है, तो पीला रहेगा, शार है तो आपका लाल रण में convert हो जाएगा, ठीक है अगले बात point पे चलते हैं, आपका methyl orange, बार-बार exam में पूछा गया question है, कि methyl orange के case में क्या होता है, तो methyl orange का color का जो main, जो neutral solution होता है, वो आपका yellow color का होता है, पर अगर acid है, तो ये yellow किसमे convert हो जा रहा है, red में convert हो जा रहा है, और अगर base है, तो ये convert same yellow की तरह ही रह रहा है, ठीक है, ये बात याद रखेंगे, methyl orange का yellowish orange color होता है, neutral solution में, जैसे ही आप acid डालते हैं, उस indicator में, उस सूचक में, तो आपने जब अमलिये, उसको medium दिया, तब क्या हो गया, वो red color में convert हो गया, पर जैसे ही आपने शारी medium मनाया, तो वो yellow same वैसा का वैसा ही रहा, ठीक है, अगली बात कर लेते हैं, फिनॉप्थिलिन की, ये भी बार-बार पुछा गया question है, कि फिनॉप्थिलिन क्या होता है, neutral रहता है, जब neutral उदासीन solution में रहता है, तो ये आपका colorless होता है, इसका कोई color रही होता है, पर जैसे ही आप acid डालते है, तो वैसा का वैसा ही रहता है, पर जैसे ही आप base डालते हैं, मतलब शार डालते हैं, तो वो color pink में convert हो जाता है, इस point को आप बहुत अच्छे से note करेंगे, ठीक है, अब आपके exam में एक question, थोड़ा statement के form में, बहुत घुमाया हुआ करा है, और ये question में जरू इक्लूट करूँगी, जब मैं अभी 3-4 इन question के series आपको कराऊंगी, इस question मुझे बहुत अच्छा लगा, देखिए, क्या होता है, दो तरीके की चीजे होते हैं, एक strong acid और एक strong base, एक weak acid और एक weak base, ठीक है, आपको image side में लगी हुई है, इसको आप note कर लिजे, कौन से strong acid है, strong acid और strong base का कैसे आपकी exam में question आता है, अगर आपका strong acid है, मालीजे HCl है, ठीक है, और आपका strong base है, मालीजे हमने यहाँ पर NaCl ले लिया, ठीक है, आपका NaCl तो salt हो गया, sorry, NaOH ले लिया, ठीक है, तो यह क्या होगा strong acid, और यह क्या होगा strong base, जब भी strong acid और strong base की reaction होगी, याद रखेंगे, वो reaction क्या है, एक तरह से neutralization reaction है, मतलब उदासी reaction है, ठीक है, वो आपके neutralization reaction हो जाएगी, पर यह तो आपका पहला case हो गया, दूसरा case आप समझेंगे बहुत अच्छे से, जब जहां से question आपको पूछे जाते हैं, दूसरा case है, अगर आपकी strong acid की reaction, आपकी weak base के साथ हो रही है, आप ध्यान देंगे, ध्यान से सुनेंगे इस बात को, strong acid की reaction, weak base के साथ हो रही है, for example, मैंने लिया यहाँ पे HCL, HCL की reaction मैंने HCOOH, COOH, formic acid के साथ कराई, formic acid हमारा weak base है, तब क्या होगा, आपका जो यहाँ पे जो यह चीज बनेगी, यह क्या बनेगी, यह आपकी क्या होगी, यह कैसा solution बनेगा, यह आपका solution बनेगा, आपका acidic, क्योंकि आपका strong कौन था, acid था, तो आपका solution कैसा बनेगा, ऐसी dick बनेगा, यह बात आप याद रखेंगे, अगर third case, अगर आपका weak acid है, और आपका strong base है, weak acid और strong base, यह आपका third case हो गया, तो weak acid और strong base में तो क्या हो जाएगा, देखिए, अब क्या है strong base है, तो आपका कैसा medium हो जाएगा, आपका medium अमली हो जाएगा, जिसको आप alkaline बोलेंगे, यह आपका basic medium हो जाएगा, ठीक है, यह बात बहुत अच्छे से ध्यान रखेंगे, चौथी condition हो जाती है, जब आपका weak acid होगा, और weak ही base हो जाएगा, तो वापस है neutralization, उदासीन reaction आपको देखने को मिलेगी, ठीक है, तो यह 4 point आप याद रखेंगे, इस से आप अपने reaction तक पहुँच जाएगे, आपको question कैसे पूछते हैं, कि माल लिजे, आपको indicator से question पूछते हैं, ठीक है, जस्ट ए सेकिंड, आपको question indicators से पूछते हैं, इस चीज को और indicator को मिला के कलाब करके question आता है, कि अगर कोई भी solution है, उसमें क्या है acid डाला, और वो acid कैसा strong acid है, और उसके बाद उसमें base डाला, और base कैसा है, weak base है, तो reaction में क्या फरप्रवाफ पड़ेगा, तो आप इस चीज को समझेंगे, कि अगर strong acid है, तो reaction acidic रहेगी, अगर strong base है, तो reaction basic हो जाएगी, अगर reaction में क्या है, आप weak acid और strong acid लगा रहे हैं, तो हमेशा strong acid की तरफ जाएगा, medium, और base strong होगा, तो शारी medium जाएगा, आपका basic रहेगा, medium, तो यह सब points आप याद रखेंगे, अगर दोनो equal है, मतलब strong acid, strong base है, तो आपका neutralization वाली reaction हो जाएगी, weak acid और weak base है, तो neutralization वाली reaction हो जाएगी, यह question हम करेंगे, तब आपको जादा और clarity आएगी, I hope अभी तक बातें आपको समझ में आई होगी, चलिए, अगली बात कर लेते हैं, अब आपको fenophthalene भी हो गया, आप कुछ olfactory indicators में क्या हो गई, कि जब यह क्या करते हैं, यह lose कर देते हैं, smell को, अब बात कर लेते हैं, metal की reaction acid के साथ, metal की reaction acid के साथ, metal की reaction base के साथ, तो इसको भी अच्छे से समझ लेते हैं, तो कोई भी metal है मेरे पास, यह metal है, और metal को मैंने किस के साथ react कराया, HCL के साथ react कराया, तो यह क्या बन जाएगा, salt बनाएगा, plus water बनाएगा, और plus आपकी hydrogen gas निकलेगी, यह hydrogen gas release हो रही है, यह आपका test होता है, आपका pop sound test, तो यह आपके exam में question पूछा जाता है, कि जब metal की reaction आपका acid के साथ हो रही है, तो क्या कौन सी gas release हो रही है, और वो कैसी sound निकाल रही है, तो आपकी gas हो जाएगी hydrogen, और वो sound कैसी निकाल रही है, pop sound, pop, इसका reaction देख लेते हैं हम, जैसे मैंने एक metal लिया, Zn plus HCl, तो क्या बन जाएगा, यह आपका ZnCl2 बन जाएगा, प्लस आपका water, और प्लस आपका hydrogen, तो यह क्या reaction हो गई, यह आपकी metal की reaction हो गई, acid के साथ, चलिए, आप देख लेते हैं, कि जब metal की reaction हमारी base के साथ होती है, तो अब क्या होता है, तो metal हो गया, माल लिजे कोई हमारा Zn, प्लस हमारा base हो गया, NaOH, तो क्या बनाएगा, यह बनाएगा आपका, NaNo2 फ्लस water, ठीक है, तो यह reaction आपकी क्या हो गई, metal के साथ, जब base react कर रहा है, इसके बात कर लेते हैं, metal carbonates की, जब metal carbonates आपके HCl के साथ या acid के साथ react करेंगे, या जब metal carbonate आप base के साथ react करेंगे, तो चलिए उनकी reactions देख लेते हैं, metal carbonate है, माल लिजे हमारा, metal carbonate में कौन से ले रहे, Na2CO3, यह हमारा क्या हो गया, sodium carbonate, में बस end result पूछते हैं, तो ध्यान देंगे, इस acid के साथ कराई, तो आपका क्या बन जाएगा, आपका इधर बन जाएगा, NaCl plus CO2 plus water, तो इसमें क्या है, carbon dioxide release हुई, तो यह आप से पूछते हैं, कि जब आपका metal carbonate acid के साथ react करता है, तब आपका क्या बनता है, ठीक है, चलिए, अब next देख लेते हैं, जब आपका metal hydrogen carbonate आपका, किस के साथ react करेगा, acid के साथ react करेगा, तो NaHCO3 plus किस के साथ, HCl same, तो क्या बना लें, NaCl plus H2O plus CO2, तो चाहे metal hydrogen carbonate हो, चाहे metal carbonate हो, यह दोनों आपका क्या release करता है, carbon dioxide release करता है, यह बात आप याद रखेंगे, अब आपका reaction एक होती है, कि acid की reaction, जब base के साथ होती है, तब क्या होता है, मतलब एक acid, जब react कर रहा है base के साथ, इस अब statement के form में आपको से question पूछ लेते हैं, इसलिए आपको reactions का बस पता होना चीए, क्या क्या चीज़े बन रही है, acid की reaction जब आपकी base के साथ होगी, तब क्या बनेगा, आपका बन जाएगा, salt plus water, ठीक है, हम देख लेते reaction NaCl, NaC, sorry, acid क्या हो गया, हमारा HCl हो गया, plus base क्या हो गया, NaOH हो गया, और क्या बन रहा है आपका, NaCl और plus water बन रहा है, तो ये reaction आपकी एक reaction हो गई, और इस reaction का नाम होता है, neutralization reaction, याद रखेंगे, इस reaction का नाम होता है, उदासी, reaction, neutralization, reaction, ठीक है, तो इतने points, I hope आपको clear हुए होंगे, तो सारे points मैंने cover कर दिये, चलिए, अब बच्चा हुआ, चीजे हम complete करते हैं, जो next बच्चा हुआ, आईए, आप और चाइना रोज इंडिकेटर क्लास 7 की book में आपका है, और यह एक बार शायद पूछा भी गया है, तो आप इसको देख लिजे कि क्या क्या होता है, तो चाइना रोज एक तरह का आपका natural indicator है, और इस natural indicator में, आपका acid अगर होगा कोई भी medium, तो वो dark pink color का हो जाएगा, और अगर base होगा, तो यह आपका green color का हो जाएगा, इतना ही आपको याद रखना है, कि acid में China rose indicator dark pink color का हो जाएगा, और base रहेगा, तो green color का हो जाएगा, तो यह बात आप ध्यान रखेंगे, अमली में pink और शार में green, ठीक है, इसके बाद बात कर लेते हैं, कुछ और points थे, कि आपका अगर, एक image भी मैं आपको side में लगाऊंगी, तो उसको भी आप याद ज़रूर कर लिजेगा, pause करके देख लिजेगा, screenshot ले लिजेगा, वो आपको table chart याद करना ज़रूरी है, आते हैं, आते हैं, ठीक है, चलिए, आइए, देख लेते हैं, सबस्क्राइब इसमें, कि जिसे अगर indigestion हो जाता है, तो आप क्या लेते हैं, तो आप एक तरह से आपके शरीर में, चमाक में क्या होगे, acid की मात्रा ज़ादा हो गई, तो उसको neutralize करने के लिए, एक तरह से उदासीन reaction कराने के लिए, उसमें आपको base डालना पड़ेगा, एक शार डालना पड़ेगा, तभी आप anti-acids खाते हैं, milk of magnesia हो गया, या anti-acids की tablet हो गई, तो यह सब क्या कारण हुआ, आपका acid भढ़ने की वज़े से आपने क्या डाला, उसमें एक तरह से शार डाल दिया, तो यह आपको indigestion, अपच के समय में आपको base को add करना है, साथी साथ आपके अगर कीडे ने काट लिया, अगर ant ने bite कर लिया, ant sting हो गया, तो उसमें क्या release किया, उसमें रिलीस किया एक तरह का acid, जो की है formic acid, हCOOH, यह formic acid है, आप इस ant bite को neutralize करने के लिए क्या किया, आपक से क्या होगे, आपने base को घिसा, base को घिसने की वज़ा से क्या होगे, वो reaction उदासीन हो गई, और वो आप भी हो चीज ठीक हो जाएगी, अब बात कर लेते हैं, अगर soil में जो हमारी म्रदा होती है, वो म्रदा अगर उसमें जादा fertilizers का use कर लेते हैं, तो म्रदा कभी-कभी acidic हो जाती है, या आपका कहीं पर आस-पास क्या है, कोई factory है, तो factory के waste की वज़े से उसमें क्या होगे, म्रदा हो गई, acidic या basic, जो भी medium की म्रदा हो जाएगी, उस medium से, दूसरे medium में इसको convert किया जाएगा, मतलब उसको neutralize किया जाएगा, अगर म्रदा acidic हो रही है, तो अब हम क्या डाल रहे है, base डाल रहे है, या शार डाल रहे है, और या शार है, quick lime, yes, slaked lime, इसको बिना बुझा चूना भी बोलते है, इसको quick lime को, ठीक है, quick lime बिना बुझा चूना, और base आपको क्या हो जाएगा, अगर वो soil, आपकी म्रदा, आपकी basic शारी हो गई, तो आप उसमें compost डाल देंगे dead organic matter manure के form में आपका उसमें पढ़ जाएगा, ठीक है, चलिए, अब बात कर लेते हैं, next chapter की हमारी metal और non metal की अपका अधातू, अधातू, तो कुछ points हैं, जो कि important हैं, आपके exam point of view से, सबसे पहली बात है कि जो metals होते हैं, वो सारे solid होते हैं, पर एक exception, एक अफव ठीक है, तो exception हो गया, फिर मेटल्स होते हैं, जनरली होते हैं, पर फिर से एक अपवाद आ गया, कि आपका sodium और potassium, जो metal है, पर यह क्या है, यह आपका एक तरह से soft metal है, ठीक है, तो exception हो गया, पिर से, पिर मेटल्स जो सारे होते हैं, यह चमकीले होते हैं, इनका high melting point और boiling point होत है, इसके बाद सारे मेटल्स जो होते हैं, मतलब इनकी आप चादर की sheets आपने परत देखी होगी, किस परत देखी हैं, जैसे aluminium foil हो गया, फिर आपने मिठाई के उपर एक silver की layer देखी होगी, तो यह सब क्या है, यह सब मेटल्स हैं, जिनको क्या कर सकते हैं, चादर के form में ब बात कर लेते हैं, मेटल्स जो हैं, यह अच्छी तरह से अवाज निकालते हैं, मतलब टन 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 की अवाज निकलती है, क्योंकि मेटल्स हमारे sonorous होते हैं, ठीक है, अब यही चीज नॉन मेटल में इसकी उल्टी हो जाएगी, पर कुछ अपवाद मैंने कुछ एक्सेप्श नॉन मेटल्स जो होते हैं, यह बात कंड़क्टर ऑफ एलेक्रिसिटी, पर इसमें फिर से आपकी एक अपवाद आ जाता है, कि ग्रेफाइट आपका बिंग अनॉन मेटल, इस अ गुड कंड़क्टर ऑफ एलेक्रिसिटी, तो यह आपका अपवाद आपको याद रखना है, अब बात आती है, आयोडीन, आयोडीन एक तरह का नॉन मेटल है, पर यह क्या है, लस्चिरस, क्योंकि सारे नॉन मेटल तो नॉन लस्चिरस होते हैं, मतलबी चमकीले नहीं होते हैं, अब आयोडीन क्या है, आपका नॉन मेटल है, पर फिर भी यह लस्चिरस है, चमकीला है क्यों क्यों एक अपवात के अंदर आता है विस्त करता है जैसे कि एक Diamond और Graphic 대 यह आपसे पूछते हैं एक्जाम में ढिरान रखेंगे कि इ साथ में ओक्षिजन आपका metal oxide बनाता है जैसे देख सकते हैं copper plus oxygen की reaction हुई तो copper oxide बना आप से क्या पूछते हैं कि metal oxide are basic in nature, acidic in nature की क्या होते हैं तो metal oxide आपके basic in nature हमेशा शारी होते हैं nature में basic in nature ठीक है तो ये कैसे होते हैं आपके basic in nature ये आपसे exam में पूछा जाता है तो इस पे आप important लगा लेंगे आप बात कर लेते हैं they are insoluble मतलब पानी में घुलनशील नहीं होते हैं कौन? metal oxide in water but some dissolve in and form जो dissolve हो जाते हैं वो क्या बनाते हैं वो alkali बनाते हैं ये class 10 की line है आप याद करेंगे भी कि नहीं याद करेंगे ये आपकी मर्जी है class 10 की statement में ये 9 निखी गई है अब बात करते हैं reaction with water जब metal की reaction water के साथ होती है तो आपने देखा है कि metal oxide बना रहा है साथ में hydrogen gas release कर रहा है अब आपको जिसे metal क्या हो गया sodium यह क्या है potassium आपको यहाँ sodium से भी reaction हो सकती है calcium से भी reaction हो सकती है तो इसकी deep reaction तो class 10 वाले में दी गई है कि किसमे catch कर रहा है fire किसमे वो float कर रहा है किसमे क्या हो रहा है किसमे थंडे पानी से react कर रहा है अगर मैं potassium की reaction दिखा हूँ तो यह पानी के साथ जैसे ही react करेगा तो यह आग पकड़ लेगा ऐसे ही sodium की reaction दिखा हूँ तो यह भी क्या हो जाएगा potassium जो potassium है यह पानी के साथ react करेगा तो यह क्या होगा यह exothermic reaction हो जाएगी और आपका sodium जब पाने के साथ react करेगा तो यह आपका आग पकड़ लेगा ठीक है साथ साथ reaction with acids तो जब reaction metal की acid के साथ होती है तो यह salt बनाता है plus water बनाता है अब जब metal है और plus HCl acid है तो यह क्या बना रहा है MgCl2 plus water इसमें आपको main बात यह रखनी है करने वाली बात क्या है कि जो sodium जो दो metals होते है इस point को फिर से मैं repeat कर दे रही हूँ अगर आपको infusion create हो गया है exothermic reaction निकालता है मतलब lot of heat energy जो है वो release करता है तो यह point यहां में समझाने कोशिश कर रहे थी ठीक है चलिए अगले point की तरफ चलते हैं अब आपके exam में reactivity series से बहुत जादा question पूछा जाता है तो आईए इसको समझ लेते हैं कि reactivity series क्या है तो reactivity series में जो सबसे उपर metal होता है वो क्या हो जाएगा वो highly reactive होता है और जैसे जैसे आप नीचे चलते जाएंगे यह इनकी reactivity जो धीरे-धीरे वो कम होती चली जाएग एक निमोनिक्स से यह निमोनिक्स है कालू नाम का मदारी आलू जरा फीके पकाता और यहाँ पे है मतलब यहाँ पे बीच में आ गया hydrogen और इसकी affinity जो हम देखते हैं वो हम किस से देखते हैं वो हम hydrogen से देखते हैं कि सबसे पहले hydrogen से नीचे वाले क्या हो जाएंगे least reactive की तरफ आ जाएंगे यह hydrogen से क्या है एक तरफ का मान है इसके उपर वाले क्या हो जाएंगे रियाक्टिव हो जाएंगे इसके नीचे वाले क्या हो जाएंगे least reactive की तरफ आ जाएंगे क्यों कि बीच में मारा एक मान प्रेजेंट है जो कि hydrogen है आप देख लिते हैं जैसे कि reaction आपको दी आपके exams में क्या करते हैं एक reaction चार-पांस reactions दे देते हैं अब आपसे पूछते हैं कि कौन सी reaction possible होगी और कौन सी नहीं होगी possible तो वो जो possible होगी वो आपकी reactivity series के हिसाब से ही possible होगी आपको उसमें से check करना पड़ेगा कि जो metal अगर highly reactive है तो वो less reactive metal को displace कर सकता है मैंने क्या बोला कि जो high reactive metal होगा वो less reactive metal को कुझो compound रहेगा उससे उसको displace कर लेगा तो आईए इस बात को समझते हैं अगर मैंने reaction लिखिए iron प्लस cuSO4, FeSO4 प्लस Cu बन रहा है इसका मतलब बहुती simple language में आपक से घर बसा हुआ है यह क्या है इसका घर है पूरा cuSO4 पूरा घर है और यह क्या है यह अकेला अदमी है ठीक है यह कैसा है अकेला ध्यान देंगे इस बात को यह अकेला है यह इसका घर है अब आप इस reactivity series में देखिए कि iron की placement कहा है तो iron हमारा इधर देखने को मिल रहा है औ अगर मैं इन दोनों की position में देखूं तो iron क्या हो गया iron ऊपर है और copper कहां है copper नीचे है जो चीज नीचे है वो मतलब वो least reactive है वो कम reactive है और जो ऊपर है वो highly reactive है उसका उस वाले metal की अपेक्षा ठीक है तो इसका मतलब यह क्या है यह आपका iron कैसा हो जाएगा iron आपका कैसा ह हो जाएगा ठीक है यह ताकतवर हो गया और यह copper कैसा हो जाएगा यहां पर copper कैसा हो जाएगा copper आपका कमजोर है जब जो कमजोर है तो इसका मतलब जो ताकतवर है वो कमजोर के उपर अटाक कर सकता है पर copper के पास क्या है copper के पास अपना घर है पर अपना घर होने के क्या किया copper के घर को ले लिया और iron इससे क्या बन गया iron sulphate बन गया और copper अब अकेला छूट गया तो यह मेरे ख्याल से आपको समझ में आया होगा कि जिसकी affinity जादा होती है जो more reactive होता है वो अपने से कम कमजोर वाले की position उसका घर सब कुछ ले लेता है और उसको अकेला छोड़ देता है अपना वो उस घर के अंदर बसकर रह जाता है ठीक है आप आपके साब से कोई भी reaction अगर आएगी तो आप इस chart के हैज से आप बना सकते हैं अगर आपकी reaction mgcl2 की आए अगर आपकी reaction ale to ale aluminium की आए आपकी zinc की आए तो आप इससे बना सकते हैं कैसे क्योंकि अगर उपर रहेगा तो वो नीचे वाले को replace कर सकता है अगर opposite दे देते तो यह चीज नहीं हो पाती possible ठीक है तो यह बात आप समझेंगे अगर opposite reaction होती तो यह चीज पॉसिबल नहीं हो पाती आप मैं अपने points में clear होई होगी इसके बात बात कर लेते हैं इसे लठ्चे गोल गोल से मने होते हैं तो वह अफ़ं को क्या करते हैं ओर पकड़े और पिटे हैं उनद क्या होता है जो न आज होते हैं और और baan आपने देखा होगा वरतों को सूप लेके इस तरह से हैं ग्रेंज को साफ करती है वो साफ करने का तरीका कैसे हो जाएगा? कि आप उनका उसमें पड़ा है आप ग्रेंज में क्या है? बूसी भी है कंकर भी है और बी तरह के कच्छे वह एसे ऐसे अगर वो उसको हवा में हovा की जिस दिश्ों के रहते हैं तो उसके ऑपोसी में हों वो खड़ा की-स तरह करती है हिलांती है लड़ाती है और यह उनका अनाज होता है वो नीचे गिर जाता है इस प्रक्रिया को बोलते हैं विनोइंग या सूप के द्वारा उस उस ग्रेंज को साफ करना ठीक है तो यह भी आपका सेपरेशन हो गया एक तरह से अब बात कर लेते हैं सीविंग की आपने घर में आटे को चालते हुए देखा होगा कोई और घर क समान देखा होगा चालते हुए इस तरीके से चनी से तो वो क्या हो गया सीविंग का मेथड हो गया अब बात कर लेते हैं सेडिमेंटेशन डीकांटेशन और आपका फिल्ट्रेशन सेडिमेंटेशन अवसादन निस्तारन और चानना तो आईए इसको हम बहुत अच्छे से स सेंड को अच्छे तो पूरी एक तरफ प्या थी पैल गई इसको मैंने। इस सिर किया उसके थोड़े देर बात क्या होगा थोड़े देर समय के बाद ये क्या हो जाएगा ये सेंड नीचे बैठ जाएगी और पानी क्या है उपर आपको पानी ऐसा क्लियर दिखेगा जब सैंड नीचे बैठ जाएगी तब उसमें मैंने क्या किया पानी को निकाल दिया और सैंड को नीचे छोड़ दिया जब मैंने पानी को निकाला इससे मैंने क्या किया पानी को निकाल दिया तो जब मैंने पानी को उपर से ऐसे पलट किया जब मैं इसको ऐसा पलटूंगी Tilt कर दूंगी Tilt करके क्या है पानी निकल जा रहा है और पानी निकल के Sand जो है वो नीचे बैठ जारी है तो ये Sand जो बैठी हुई hè क्या हो गया Sedimentation की प्रक्रिया हो गयी तो ये sedimentation हो गया और नीचे से उपर यह निकल गया ये हो गया आपका Decantation है, ये मेरे पास इधा ध्यान देंगे। ये मेरे पास बीकर है। इसमें क्या? इसमें मैंने पहले क्या डाल दिया? ऊयल डाल दिया. और प्लस इसमें क्या है? Water प्रेम्ट है. तो ओएल और वाटर प्रेम्ट है. यहाँ और पानी इसमें नीचे इस तरीके से है अब ओयल जो है वो यहां से निकल जाएगा ठीक है ओयल यहां से निकल जाएगा और पानी आप तब तक ओयल निकालेंगे जब तक कि यह ओयल आपका मालीजे यहां पर भर गया ठीक है तो ओयल कहां गिर गया ओयल आपका आके यहां प और नीचे इसमें क्या रहे गया इसमें पानी बच गया और पानी बच गया तो यह क्या हो गया एक तरह से पानी का बच जाना अब इसको हम इसको हम क्या बोलेंगे इसको हम sedimentation नहीं बोलेगो कि इसमें नीचे कुछ नहीं अफशिष्ट बचा है इसमें पानी बचा है सिर्फ तो यह सिर्फ decantation की प्रक्रिया है पर इसी में मैंने क्या डाला होता मैंने ओएल भी एड़ किया होता और साहते सेंड भी आट किया होता सब इसमें क्या है प्रक्रिया लग जाती क्या आपकी यहां पर पहला आपका लग जाता ओयल का निकलना डिकेंटेशन हो जाता यहां पर डिकेंटेशन प्लस इसमें वाटर अलग हो जाता और सैंड नीचे बैठ जाती तो इसमें क्या लग जाता आपका इसमें आपका लग जाता क्या बोलेंग में लग जाएगा तो उससे क्या होजाएगा उससे आप पानी को छान सकते हैं अच्छे से तो वो आपकी प्रक्रिया हो जाएगी छन्नी वाली इसको बोलते हैं filtration यह आपकी point clear हो गए होंगे आप बात कर लेते हैं evaporation evaporation जैसे की समुदरी इलाके के पास पास आपने देखा होगा कि ऐसे टीले बने होते हैं नमक के तो वो कैसे बन जाते हैं तो समुदर के आसपास गड़े कर दिये जाते हैं बहुत डीव डीव और उसमें समुदर का पानी भर दिया जाता है और पानी एवापुरेट होता है भाब बनकर उड़ जाता है और उड़ जाने से वो salt जो है वो बच जाता है और उस salt को फिर use किया जाता है तो ये प्रक्रिया आपकी exam में पूछी जाती है sea water वाली तो ये प्रक्रिया salt को कैसे remove कर रहे हैं पानी से evaporation की प्रक्रिया से remove करा जा रहा है ठीक है next बात आजाती Completion, तो जैसे मखन को निकालना, किसमें दूद ऑ मलाई से मखन को निकालना, ऐसे घुमा-घुमा के तो वो क्या हो गया, Senтаmaybe ifikation हो गया, इसी प्रक्रिया पर आपका काम कौन करता है, आपकी washing machine घर की काम करती है, mixer काम करता है तो यह सब किसकी प्रक्विया हो गई सेंट्रिफिघेशन की हो गई ब्लड से प्लास्मा को रिमूव करना यह आपकी प्रक्विया हो गई सेंट्रिफिघेशन की यहाँ पर जा कर आपकी chemistry पूरी finish होती है अभी भी कुछ अगर topic रहा है तो आप comment section ने बता दीजे का मैं कहीं न कहीं करके कैसे न कैसे करके आपको video बना के दे दूँगी Till then thank you so much for watching this video Thank you